हेलो बॉलीवुड लवर, स्वागत है आपका अपने YouTube channel the triggered Bollywood Wala पर। और आज मैं आ चुका हूं एक नए teaser का रिव्यू लेकर जिसका नाम है shehzada. Teaser की शुरुआत एक इतने बढ़िया सिनेमैटिक शॉट के साथ होती है, एक इतना बढ़िया उसके अंदर घर और इतने अच्छे विजुअल्स दिखाए जाते हैं कि एकदम आंखों को लगता है वाह मजा आ गया। और teaser के शुरुआत में Kartik Aaryan एक डायलॉग मारते हैं कि बात जब family पर आती है तो डिस्कशन नहीं सिर्फ एक्शन होता है। मतलब कि इस मूवी के अंदर एक family ड्रामा है और Kartik Aaryan अपनी मूवी के अंदर अपनी family को बचाने के लिए बात नहीं करना चाहते, अब सिर्फ एक्शन करना चाहते हैं। इस मूवी को Rohit Dhawan ने डायरेक्ट किया है और इस मूवी के पहले वो ढिशुम जैसी ऑसम मूवी बना चुके हैं। एंड मैं आपको बता दूं, Rohit Dhawan की एक खास बात यह है कि जब भी वो मूवी डायरेक्ट करते हैं उनके सिनेमैटिक शॉट्स, उनका कैमरा वर्क इतना ऑसम होता है कि बड़े पर्दे पर देखने में सच में मजा आ जाता है, सीटियां बजाने को कहीं कहीं मोमेंट पर मन करता है। अब इस मूवी की बात करें तो इसमें एक तो Kartik Aaryan है, बंदे का समय चल रहा है। भूल भुलैया टू एक ऐसे पॉइंट पर हिट हुई थी जब बॉलीवुड की नैया डूब रही थी। उसके बाद अभी उनकी मूवी फ्रेडी, फ्रेडी में उन्होंने एक बहुत ही ज्यादा अच्छा रोल, साइकिक डॉक्टर का रोल वो प्ले कर रहे हैं। एंड अब आ गई है उनकी तीसरी एकदम मसालेदार मूवी जिसका नाम है shehzada. अब ये shehzada का teaser देखकर तो मुझे तो बड़ा मजा आ गया। इस teaser में Kriti Sanon है जिनके साथ में उनकी केमिस्ट्री बहुत औसम है। इस मूवी की सिनेमेटोग्राफी, इसके विजुअल्स, इसके अंदर जो भी आपको इफेक्ट्स दिखाई दिए हैं teaser के अंदर वो कमाल के हैं। एक्शन तो ताबड़तोड़ दिखाई दिया है, मतलब कि धमाकेदार एक्शन होने वाला है। अब यहां पर अगर मैं आपसे एक बात कहूं कि अल्लू अर्जुन से इस मूवी का क्या लेना देना, तो मुझे एक सेकंड के लिए इसके teaser को देखकर सच में लगा था, जब Kartik Aaryan स्कूटर पे चलते हैं तो मुझे लगा कि अरे ये तो हमारे डीजे मूवी वाले अल्लू अर्जुन की याद दिला रहा है। और जब वो लाल कपड़ा सर पे बांधता है तो मुझे लगता है कि यार एक सेकंड के लिए अल्लू अर्जुन ही है। और हाँ, ये अल्लू अर्जुन की 2020 में रिलीज हुई मूवी का remake है। मूवी का नाम था अला वैकुंठपुरमलो। ये एक साउथ की 2020 की एक बहुत हिट मूवी है और ये उसी का remake है। अब इस ओरिजिनल मूवी की मैं आपको थोड़ी सी कहानी बता देता हूं ताकि आपको पता चल सके कि एक्चुअली इस मूवी के अंदर होगा क्या। बचपन में इस मूवी के अंदर Kartik Aaryan को यह बताया जाएगा कि वो बदल गए थे। वो जिस घर में पले बड़े हैं वहां पर वो एक्चुअली उनका घर है ही नहीं, और उनके पिता उनसे बचपन से बहुत खराब बिहेव करते हैं, उनको पसंद नहीं करते हैं, उन्हें हर बात में टोकते हैं, हर बात में उनको क्रिटिसाइज करते हैं, और ऐसे ही वो बड़ा हुआ है। लेकिन विद टाइम उन्हें पता लगता है कि अरे मैं बचपन में बदल गया था और ये तो मेरी असली family है ही नहीं। मेरी असली family, मेरे असली पिता तो वो हैं जो कि एक बहुत बड़े बिजनेसमैन है, जिनका घर इस teaser के शुरुआत में आपको दिखाया गया था। जब Kartik Aaryan वहां जाएगा तो उसे पता चलेगा कि उसकी रियल family को कोई लोग है जो बहुत ज्यादा ट्रबल कर रहे हैं, बहुत ज्यादा परेशान कर रहे हैं, और ये उनके साथ अब डिस्कशन नहीं एक्शन करेगा और अपनी family को उस मुसीबत से निकालेगा और अपनी family के साथ रीयूनाइट करेगा। तो स्टोरी बड़ी सिंपल है, लेकिन किस प्रकार Rohit Dhawan इस मूवी को डायरेक्ट करते हैं, क्या वो scene to scene original movie की कॉपी रखते हैं या उसके अंदर कुछ नया फ्लेवर, नया मसाला डालते हैं। उनका एक्शन, उनकी टाइमिंग ऑफ कॉमेडी, ये सब इसके अंदर मैटर करेगी। Kartik Aaryan, Kriti Sanon तो काम धमाकेदार करेंगे। मैं तो ये मूवी को एक मसाला मूवी की तरह लेने वाला हूं। आप लोगों को ये teaser कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। एंड अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना, सबके साथ शेयर करना और अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना। मिलता हूं अगले मूवी रिव्यू में, तब तक के लिए bye bye, tata, take care, sayonara guys.